दोस्तों नमस्कार, मैं हूं Dr.CBSingh और एक बार फिर हाजिर हूं सही, सटीक और साइंटिफिक इंफॉर्मेशन के साथ। दोस्तों मक्का या मेज डेयरी में सबसे ज्यादा उपयोग होने वाला ग्रेन या अनाज, दोस्तों इसको बोलते हैं कई जगह मक्का, कई जगह मकई, कई जगह भुट्टा। और ये डेयरी में जो हाई यील्डिंग एनिमल्स हैं उसमें बहुत ज़्यादा यूज होता है, लेकिन बहुत ज़्यादा फायदेमंद होने के साथ साथ अगर इसको सावधानी से उपयोग नहीं किया गया तो ये कर सकता है बहुत बड़ा नुकसान। तो आज के वीडियो में आप लास्ट तक बने रहिएगा। इसकी कुछ बहुत शानदार वाली क्वालिटीज हैं, कुछ कमियां हैं और उन कमियों को किस तरीके से हम ओवरकम करके इसका ज्यादा से ज्यादा फायदा उठा सकते हैं dairy farmers, इसका फायदा उठा सकते हैं अपने एनिमल्स के लिए और उन एनिमल्स से ले सकते हैं ज्यादा से ज्यादा दूध का उत्पादन। तो बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो में। दोस्तों मक्का, इसको बोलते हैं किंग ऑफ डेयरी ग्रेन्स। जो डेयरी एनिमल्स के लिए जो कुछ भी हम अनाज उपयोग करते हैं उनका ये राजा है, क्योंकि ये हाई एनर्जी ग्रेन है। बहुत शानदार एनर्जी इससे मिलती है क्योंकि इसमें स्टार्च बहुत ज्यादा मात्रा में होता है। इसके साथ साथ इसकी जो टीडीएन वैल्यू है, टोटल डाइजेस्टिबल न्यूट्रिएंट्स जो इसके अंदर हैं वो पिचासी से नब्बे प्रतिशत हैं, 85 टू 90 परसेंट हैं। मतलब कि इसका जो, इसमें जो टोटल जो न्यूट्रिएंट्स हैं या पोषक तत्व हैं वो करीब करीब पिचासी से नब्बे प्रतिशत तक एनिमल उपयोग कर लेता है या डाइजेस्टेबल हैं, और इसीलिए इसका फायदा ज्यादा होता है। और इसमें जो बड़ी मात्रा में जो स्टार्च होता है वो रूमन में डाइजेस्ट बहुत स्लो होता है। तो इसका मतलब ये है कि वो रूमेन से, रूमेन में स्लो डाइजेस्ट होता है और नीचे वाले पोर्शन में जाके वो ग्लूकोज के रूप में उपलब्ध हो जाता है, जिससे एनिमल को फायदा होता है और रूमेन भी डिस्टर्ब नहीं होता as compare to other grains. या मैं कहूं तो जो दूसरा स्टार्च है, जैसे, जैसे गेहूं का स्टार्च है, वो रूमेन में बहुत जल्दी से वहां पे डाइजेस्ट होता है, उसके कारण जो रूमेन में डिस्टर्बेंसेस होने के चांसेस रहते हैं। लेकिन मक्के में ऐसा नहीं है, वो हम थोड़ा अगर ज़्यादा क्वांटिटी भी खिलाते हैं तो वहां पे वो स्लो डाइजेस्ट होता है रूमेन में, जिसके कारण ये चांसेस होते हैं कि वो रूमेन का डाइजेशन भी ठीक बना रहे और एनिमल को फायदा मिल जाए। और उसके साथ साथ इसमें जो प्रोटीन की मात्रा है, जो क्रूड प्रोटीन की मात्रा है, वो भी 8 से 12 प्रतिशत तक होती है। कुछ परसेंट में 2 से 4 प्रतिशत इसमें ऑयल भी होता है। और इसमें एक चीज बस ध्यान रखने की जरूरत है, जो एसेंशियल अमाइनो एसिड्स हैं, जो लाइसिन और मिथियोनिन इसमें नहीं होते हैं। इसका मतलब आपको बाहर से सप्लीमेंट करने की आवश्यकता होती है। विटामिन ए इसमें थोड़ा सा कम मात्रा में होता है, क्योंकि ये जो, जो पीला मक्का है, लाल मक्का है, वाइट मक्का है, ये तीन प्रकार के मक्का मैं देखता हूँ कि अवेलेबल होते हैं, मेज अवेलेबल होती है, लेकिन येलो जो मेज है वो सबसे बेस्ट है डेयरी एनिमल्स के लिए, क्योंकि उसमें जो विटामिन ए प्रीकर्सर भी उपलब्ध होता है, जिससे विटामिन ए भी कुछ मात्रा में उपलब्ध हो जाता है। इसमें विटामिन ई अच्छी मात्रा में होती है, फास्फोरस अच्छी मात्रा में होता है और इसके साथ साथ इसमें कैल्शियम जो है वो बहुत कम पाया जाता है या डिफिशियंट होता है कैल्शियम और साथ में विटामिन डी। तो इनका विटामिन ए डी का आपको सप्लीमेंटेशन करना पड़ेगा, अलग से एनिमल को देना पड़ेगा विटामिन ए डी थ्री और साथ में कैल्शियम का आपको ध्यान रखना पड़ेगा, ताकि जो इसमें उपलब्ध है फास्फोरस उसके साथ उसका अनुपात, कैल्शियम और फास्फोरस का जो रेशो है या जो अनुपात है वो बिगड़ने ना पाए और प्रॉपर अगर ये कैल्शियम फास्फोरस रेशो रहेगा तो उसको एनिमल को फायदा ज्यादा होगा। तो आप उसमें कैल्शियम सप्लीमेंट आपको करना होगा। अब बात ये आती है कि इसके साथ साथ हमें कौन सी जो सावधानियां हैं वो रखने की आवश्यकता होती है जिससे इसका ज्यादा से ज्यादा फायदा हो एनिमल को। तो सबसे पहले तो ये है कि इसको ग्राइंड कर लें। अगर आप ग्राइंड नहीं करेंगे तो अनडाइजेस्टेड पार्टिकल्स, अनडाइजेस्टेड जो उसका मीज ग्रेन है वो गोबर में निकलेगा। तो इसको ग्राइंड करें। ग्राइंड बहुत ज़्यादा बारीक ना करें, मतलब जो पीसते हैं आप तो उसको ज़्यादा बारीक ना पीसें, इसका दलिया बना लें मक्के का और वो तब उसको उपयोग करें। दूसरा एक इसमें सावधानी रखने की आवश्यकता है कि जब आप इसको ज़्यादा परसेंटेज में अपने आहार में, जो पशु का आहार है उसमें उपयोग करते हैं, तो ये चांसेस रहते हैं कि एसिडोसिस या एसिड बनने की जो संभावना रहती है, उसके कारण वहाँ पे जो डाइजेस्टिव डिस्टर्बेंसेस या रूमेन में एसिडोसिस होने की संभावना बनी रहती है। जैसा कि मैंने पहले बोला, इसमें हाई स्टार्च होता है और वो स्लो डाइजेस्ट होता है रूमेन में, लेकिन फिर भी अगर आप बहुत अधिक मात्रा में इसका उपयोग करेंगे तो एसिडोसिस होने की संभावना रहेगी। तो एसिडोसिस ना हो इसलिए आप टोटल मिक्स राशन बना के दें। फाइबर से बैलेंस करें, मतलब भूसे का या रफेज का उपयोग करें, सूखा चारा हरा चारा का उपयोग करें, जिससे उसका फाइबर का बैलेंस बना रहे और इससे उसको एनर्जी मिले, फाइबर मिले तो रूमेन भी हेल्दी रहेगा और एनर्जी भी बेहतरीन मिलेगी। आ, उसके बाद जो मैंने बोला है ये जो है इसमें कैल्शियम और विटामिन्स का सप्लीमेंटेशन आपको करना पड़ेगा। हाई यील्डिंग एनिमल्स में अगर आप मक्के का उपयोग कर रहे हैं तो कैल्शियम आपको देनी पड़ेगी, साथ में विटामिन ए डी थ्री का भी उपयोग करिए। आ, उसके बाद एक और चीज आपको ध्यान रखने की आवश्यकता है, इसमें बहुत ज्यादा केयरफुल होने की आवश्यकता है, वो है कि ये जनरली, मतलब ये मैंने तो बहुत सारे जो जो फार्मर्स हैं उनके यहाँ देखा है कि वो जो हाई मक्का की डाइट जो उपयोग करते हैं वहाँ पे जो मक्के में अफ्लाटॉक्सिन का जो कंटेमिनेशन है वो बहुत ज़्यादा देखने में आता है, क्योंकि अगर इसमें मॉइस्चर ज़्यादा रहता है और उस टाइम पे मैंने ये देखा कि वो जो उसका स्पॉट होता है, जो वाइट पोर्शन होता है, वहाँ पे ब्लैक ब्लैक मोल्ड डेवलप हो जाते हैं, जिसको हम एस्परजिलस फ्लेवस बोलते हैं, और वो अफ्लाटॉक्सिन बी वन वहाँ पे प्रोड्यूस करता है, अफ्लाटॉक्सिन बी वन, जिसके कारण वो एनिमल को भी नुकसान करता है। और एनिमल को जब बहुत ज़्यादा नुकसान होता है उस टॉक्सिन या जो जहर जो बनाता है वो फंगस, उसके कारण वहाँ उसका एनिमल की हेल्थ को भी दिक्कत होती है। और साथ में वो मिल्क में भी अफ्लाटॉक्सिन एम वन के रूप में सिक्रीट होता है, तो वो मिल्क में भी प्रॉब्लम आती है। तो आप कोशिश करिए कि मक्का हमेशा सही क्वालिटी का हो, उसकी क्वालिटी बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर क्वालिटी सही नहीं है, फंगस लगी हुई है, तो डेफिनेटली आप ये मान के चलिए वो फायदा कम और पशु को नुकसान ज़्यादा करेगा। तो इसका एक और तरीका है कि क्योंकि ये चीज़ कंट्रोल नहीं कर सकते, अफ्लाटॉक्सिन एक्चुअली हर स्टेज में स्टोरेज के टाइम या वहाँ से जब वो हार्वेस्टिंग होती है उसी टाइम से वो डेवलप होने लगता है। अगर उसमें मॉइस्चर ज़्यादा रहता है, मक्के में नमी ज़्यादा रहती है, तो, तो आप एक सेफ्टी के लिए आप टॉक्सिन बाइंडर का उपयोग कर सकते हैं। मार्केट में बहुत सारे टॉक्सिन बाइंडर आप देखोगे उपलब्ध हैं। तो अपनी जब भी फीड बनवाने जाते हो तो उसका एक निश्चित जो कंपनी द्वारा निर्धारित डोज में आप उसका उपयोग करिए। तो ये करता क्या है कि जब ये पेट में जाता है टॉक्सिन बाइंडर, तो अफ्लाटॉक्सिन या उस फंगस को ये एब्जॉर्ब कर लेता है, एब्जॉर्ब कर लेता है, उससे उसके साथ बाइंड हो जाता है और ये गोबर में निकल जाता है एनिमल को बगैर किसी विपरीत प्रभाव छोड़े हुए। तो आप इस तरीके से मक्के का उपयोग कर सकते हैं, आप करिए, बस क्वालिटी में सतर्क रहिए, क्योंकि अगर अच्छी क्वालिटी देंगे एनिमल को फायदा होगा, साथ में उसका मिल्क का प्रोडक्शन बढ़ेगा, और जब मिल्क का प्रोडक्शन बढ़ेगा तभी तो होगा ये लाभ का धंधा। दोस्तों यूं ही प्यार बनाए रखिए, क्योंकि मैं हमेशा आपके लिए लेकर आता हूं सही, सटीक और साइंटिफिक इंफॉर्मेशन। यूं ही प्यार बनाएं, इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद साथियों।